jaatcommunity में भी rakeshtikait का विरोध देखने को मिल रहा है, क्योंकि
rakeshtikait से पूछना चाहूँगा कि अगर हम हिंदुस्तान के अंदर यात्रा नहीं निकालेंगे तो कहाँ यात्रा निकालेंगे? किसानों का हितैषी नहीं है ये, किसानों को मरवाना चाहता है, मुकदमा देना चाहता है।
किसान नेताओं पर ये सवाल उठा रहे हैं, उनको जो है बाहर से फंडिंग मिल रही है देश को तोड़।
एक दावे के साथ अब कह सकता हूं कि rakeshtikait कांग्रेस के इशारे पे काम करता है।
आपकी भाषा शैली bjp से मिलती है, तो ये रिश्ता क्या कहना है?
एक बार भी जाके ये नहीं पूछते गहलोत साहब आप इन किसानों को पीएम किसान निधि का पैसा क्यों नहीं दिलवाते, एक बार भी नहीं पूछते, क्योंकि गहलोत सरकार टिकैत बंधुओं को पहले ही फंडिंग कर देती है एक साल की।
तो उसका काम है bjp का विरोध करना, चाहे वो मुद्दा कोई भी हो। अब तो वो कभी तो मुसलमानों का ठेकेदार बन जाता है, उससे पहले किसानों का ठेकेदार था, अब वो जाटों का ठेकेदार बन गया। सरकार से टकराव करना है और किसानों को उनका हक दिलाना है, तो राजस्थान में जाके क्यों नहीं दिलवाता, पंजाब में क्यों नहीं दिलवाता? फायदा किसान को bjp सरकार में हुआ, वो पहले कभी नहीं हुआ।
तो ये जो धरनों पर जो किसान बैठे रहते हैं, ये कहते हैं कि bjp ने हमें बर्बाद कर दिया, इससे पहले हम अच्छे थे, तो वो बातें आपके कहीं ना कहीं तालमेल बैठ नहीं रहा उन बातों।
चाहे वो यूपी से ही क्यों आते हैं, अब ये टिकैत आ गया।
मतलब कि यूपी वालों को जिनको राजनीति करनी है, जिनको है अपनी जो है पहचान बनानी है पूरे भारत में नहीं पूरे विश्व में, यानी कि उनको एक haryana दिखाई देता है, बालाजी का खड़ा। क्या मान के चलें, ये सिर्फ एक कोरी राजनीति, झूठी राजनीति और कहीं ना कहीं किसान की आड़ में अपने घर भरने का जो पूरा प्लान। यूपी के अंदर है bjp की सरकार, योगी सरकार, वहां पर एक लड़की के साथ बलात्कार होता है, पूरी कांग्रेस वहां झुक जाती है, पूरी कांग्रेस का हाईकमान वहां झुक जाता है, कहते हैं कि हम बच्ची को न्याय दिलवाएंगे, न्याय नहीं मिल रहा है। लेकिन वहीं राजस्थान की बात करते हैं, अभी लेटेस्ट मामला आया था, लड़की के साथ 14 साल की बच्ची के साथ बलात्कार हो जाता है, उसको तेजाब डाल के जलाया जाता है, उसके बाद जिंदा भट्टी में फेंक दिया जाता है। वहां ना तो कोई कांग्रेस का व्यक्ति पहुंचा, पहुंच कैसे जाए क्योंकि उनकी खुद की कांग्रेस की सरकार है साहब, वहां पे ना कोई किसान नेता पहुंचा। कहते हैं किसान की बेटी थी, किसान की बेटी को न्याय दिलवाने के लिए कोई किसान नेता नहीं पहुंचा। उस समय वो rakeshtikait कहां चले गए? बड़ा सवाल इन्होंने अपनी बात के माध्यम से उठाया है।
एक भी किसान को नहीं कि haryana के अंदर ऐसा एक भी माई का लाल पैदा को नहीं है कि जो हमारा नेतृत्व कर दे। हमने यूपी का पारवा हमारा नेतृत्व करेगा।
कहेंगे कि ये तो ये ब-, जो bjp वाले उनकी भाषा बोल रहे हैं, ये जो rss वाले उनकी भाषा बोल रहे हो आप, आप तो हिंदुओं की बात करते हो, आप हिंदुत्व की बात करते हो, आप सनातनी बात कर रहे हो, आप जाट हो ही नहीं।
जाट का सर्टिफिकेट अगर rakeshtikait से लेना पड़े तो मैं जाट ही नहीं हूं। आज का खट्टर ने उन नेता का कटवाई कटवा के यार खुट्टे टंगवा दिया, पढ़े लिखो बालक लग गया है, 10 लाख रुपया वाली जो हर दिन नीचे मंथली वह बंद होगी। बदली को बुझे को नहीं धोला कुर्ता पजामा ने, ये धोला कुर्ता पजामा वाला आपकी उगाई हाथ रोलो गाल जाए। उनका चंडीगढ़ कच्चा सुक्यार था manoharlalkhattar ने उनका सारा तरवाई करना भिजवा दिया।
सभी किसान, सभी मेव जो उस पंचायत में थे, उनको ज़िम्मेदारी देनी थी कि आप उस यात्रा की रक्षा करेंगे। ये इन्होंने चलते चलते आखिर में एक और बड़ी बात उठाई है। नमस्कार, स्वागत आपका haryananews24 पर। मैं हूं प्रिंस लांबा, मेरे साथ विनय सिंधु के साथ। आज मौजूद है charkhidadri, नया जिला haryana प्रदेश का और उसके badhra विधानसभा क्षेत्र में। हमेशा से ही जो है क्रांति की भूमि रही है, लेकिन आज जो चर्चा होगी, हमारे साथ दो ऐसे युवा मौजूद हैं और वो भी jaatcommunity से, जाट बिरादरी से दो युवा हमारे साथ मौजूद है। चर्चा करेंगे rakeshtikait को लेकर, क्योंकि अभी दो चार रोज पहले राजस्थान के अलवर में nuhmewat को लेकर जो kisanmahapanchyat हुई, जो भाईचारे को जोड़ने के लिए पंचायत हुई, उसमें rakeshtikait की एक बात बड़े जोरों शोरों से वायरल हो रही है कि अगर हिंदू संगठन 28 तारीख को दोबारा से nuhmewat में यात्रा निकालते हैं, शोभा यात्रा निकालते हैं, ब्रजमंडल की यात्रा निकालते हैं, तो हम भी 4 लाख ट्रैक्टर और 25 लाख की बड़ी संख्या में किसानों के साथ वहां पहुंचेंगे और अपनी भी ट्रैक्टर यात्रा निकालेंगे, उनकी टक्कर में उनको यात्रा नहीं निकालने देंगे। ये बड़ा बयान जो है का कई दिन से चर्चा में है, वायरल हो रहा है और कहीं ना कहीं इसी चीज को लेकर अब jaatcommunity में भी rakeshtikait का विरोध देखने को मिल रहा है, क्योंकि दो युवा हमारे साथ इसी चीज को लेकर मौजूद हैं, अपने विचार प्रकट करना चाहते हैं। हमारे पास इनका कॉल आया कि हम इस मुद्दे पर आपसे बातचीत करना चाहते हैं। हमारा कर्तव्य है हर व्यक्ति की बात ऊपर तक पहुंचाना, आप सभी लोगों तक पहुंचाना। तो हमारे साथ दोनों मौजूद हैं युवा साथी, jaatcommunity, जाट बिरादरी से आते हैं। सबसे पहले परिचय ले लेते हैं जी, नाम क्या है?
विकास कुमार।
विकास कुमार जी, badhra से ही हैं।
हाँ, badhra से ही।
ठीक है, आपका क्या नाम है प्रधान जी?
जी मैं बलेराम badhra से ही।
पूरा ब्लॉक समिति है प्रधान,
हाँ, मैं पूर्व में पंचायत समिति चेयरमैन रहा हूँ।
चेयरमैन।
जी।
कहते हैं rakeshtikait ने अपने संबोधन में कहा कि हम टक्कर में जो है यात्रा निकालेंगे, यात्रा नहीं निकालने देंगे nuhmewat के अंदर। हम ट्रैक्टर लेके आएंगे, 4 लाख 25 लाख की बड़ी संख्या में इकट्ठे होंगे और हमारी यात्रा निकालेंगे। जो ब्रजमंडल की यात्रा उसको नहीं निकलने देंगे। और उसमें कहा कि जाट जो बिरादरी है, कहीं ना कहीं haryana के जाट वो बिल्कुल जो है तेज हो गए हैं फिलहाल, अच्छा दिमाग का यूज कर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो इस मैटर में नहीं आई, जिसके कारण हिंसा नहीं भड़की। क्या कहेंगे आप?
सबसे पहले तो मैं rakeshtikait से पूछना चाहूँगा कि अगर हम हिंदुस्तान के अंदर यात्रा नहीं निकालेंगे तो कहाँ यात्रा निकालेंगे? पाकिस्तान में यात्रा हम निकालें तो हमारे हिंदू भाइयों की घेटी काट दी जाती है। अरब कंट्री के अंदर हम यात्रा निकाल, निकालने की सोचें भी तो उसकी बात को वहीं दबा दिया जाता है। इसी तरह का वाक्य जो nuh की घटना है, इसी तरह का वाक्य 25 नवंबर 2020 को जब अमेरिका के राष्ट्रपति हमारे भारत की यात्रा पर जब आए तो दिल्ली दंगों के अंदर भी देखा गया था। भारत की जो छवि है उसको ख़राब करने के लिए दिल्ली दंगे करवाए गए थे, उसी प्रकार से विदेशी फंडिंग से से rakeshtikait भारत के अंदर काम कर रहा है। ये किसानों का हितैषी नहीं है, ये किसानों को मरवाना चाहता है, मुकदमा देना चाहता है किसानों को, ये किसानों को 20 साल पीछे करना चाहता है।
विकास भाई, मैं रोकना चाहूंगा, आप जो है किसानों पर ही, किसान नेताओं पर ही ये सवाल उठा रहे हैं, कहीं ना कहीं उनको जो है बाहर से फंडिंग मिल रही है देश को तोड़ने के लिए, और मैंने मुख्य नाम अपने rakeshtikait का लिया है।
इस इसमें क्या है जी, भारत के अंदर अब जी ट्वेंटी की मीटिंग होनी है और मीटिंग के अंदर विदेश के जो है हमारे राष्ट्र अध्यक्ष हैं वो भारतीय यात्रा पर आएंगे। यात्रा के अंदर अच्छी मीटिंग हो, हम सब चाहते हैं, परंतु rakeshtikait का मकसद ये है कि भारत की छवि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खराब की किसे की जाए, उसके तहत वो काम कर रहा है, उसके तहत वो हिंदुओं को भड़काने की साजिश कर रहा है। मैं तो manoharlalkhattar का धन्यवाद करूंगा कि उसने 28 तारीख को बड़ी शांतिपूर्वक तरीके से इस यात्रा को निकालने का आदेश नहीं दिया, टिकैत को भी चुपचाप उसको यूपी वापस जाने दिया। ऐसा आदमी है, इसके पिताजी थे महेंद्र टिकैत ने।
आपका, आपका कहने का मतलब है कि rakeshtikait बड़ा मु-, मामला भड़काना चाहते थे, लेकिन र-, मुख्यमंत्री की सूझबूझ से सारी चीजें जो है संभल गई समय रहते, और उनको जो है मुंह लटका के वापस जाना पड़ा
मुख्यमंत्री की तो मैं ये चाहूँगा, manoharlalkhattar का भी धन्यवाद करूँगा कि आज haryana की वजह से जो दंगे होने थे, पूर्व जो साजिश थी, जो दंगे होने थे 28 तारीख को, उनको मुख्यमंत्री ने अपनी सूझबूझ से टाल दिया है। rakeshtikait जो है वो चाहता है कि haryana का जाट को इतना बदनाम कर दिया जाए कि उसको जो हिंदू समाज के अंदर जो, जो जातियां हैं वो नफरत पैदा करने का काम जो है जाटों के अंदर वो rakeshtikait ने किया है। उसी साजिश का मैं हिस्सा है, वो फंडिंग का मैं जिक्र कर रहा था। जिक्र ये है कि जी ट्वेंटी की मीटिंग से पहले और अमेरिका के जो राष्ट्रपति आए उससे पहले जो दंगे पहले भड़काने की कोशिश थी और अब भड़काने की कोशिश थी, सोनिया गांधी के इशारे पर rakeshtikait काम करता है, वो कांग्रेस के इशारे पे।
कांग्रेस के इशारे पर
कांग्रेस की जो पूर्व के अध्यक्ष है सोनिया गांधी, वो मात्र एक सांसद है, उसकी चाइना की एम्बेसी के अंदर फोटो लगी हुई है। सांसद हमारा है धर्मवीर, उसकी क्यों नहीं लगती भाई वहाँ पे? क्योंकि कांग्रेस पार्टी चाइना के इशारे के अंदर देश में देश विरोधी ताकतों को बढ़ावा दे रही है, बढ़ावा दे रही।
बढ़ावा देती है। चलो, आपने कहा rakeshtikait कांग्रेस के इशारे पर काम करता है, तो कहीं ना कहीं आपकी भाषा शैली, हम नहीं कह रहे, लेकिन वीडियो देखने के बाद कमेंट भी आएंगे, लोग कहेंगे आपकी भाषा शैली bjp, bjp से मिलती है, तो ये रिश्ता क्या कहलाता है?
मैं एक दावे के साथ अब कह सकता हूं कि rakeshtikait कांग्रेस के इशारे पे काम करता है। उसका उदाहरण एक ये है कि पीपली के अंदर हमारे किसान संगठनों ने मनोहर लाल सरकार के खिलाफ सूरजमुखी के ऊपर आंदोलन किया।
बिल्कुल, वो पूरा मामला जो है तो तीन चार दिन वो पूरा मैटर चला, सभी ने देखा।
आपको ही पता है, सबको पता है कि haryana के अंदर एमएसपी सूरजमुखी के ऊपर सबसे ज़्यादा खरीद भी की गई और किसानों को राशि भी दी गई। पंजाब के किसानों को वहाँ की सरकार ने बयालीस सौ रुपये सूरजमुखी का भाव दिया। आम आदमी पार्टी से फंडिंग होने के बाद नरेश टिकैत ने, गुरनाम चढ़ूनी ने, किसी किसान नेता ने पंजाब के अंदर जाकर किसी एसडीएम को विज्ञापन नहीं दिया कि किसानों की सूरजमुखी की खरीद एमएसपी पे करवाओ, कहीं भी नहीं दिया। इसके इशारे का दूसरा मैं बताऊंगा आपको, हमारी रिश्तेदारी पड़ती है पड़ोस के राज्य राजस्थान में। राजस्थान में सरसों की बिक्री हुई, बिक्री बयालीस सौ रुपये। rakeshtikait अगर इतना किसान हितैषी है और कांग्रेस के इशारे पर काम नहीं करता है तो वो राजस्थान के किसानों की सरसों चौवन सौ पचास क्यों नहीं बिकवाता, मैं ये पूछना चाहता हूँ।
haryana में चौवन सौ पचास।
haryana में चौवन सौ पचास और राजस्थान में बयालीस सौ रुपये बिकी और हमारे रिश्तेदारों के, हमारी कम्युनिटी के लोगों ने बयालीस सौ रुपये वहाँ पे सरसों बेची। आज लग गहलोत से फंडिंग होती है उसको, एक साल पहले एडवांस मिल जाता है।
तो आपके हिसाब से हम मान के चलें कि rakeshtikait जो है, यानी कि विपक्षी दल जो है उनके इशारे पर काम करता है, सीधा सीधा जो bjp को टारगेट किया जाता है, हर चीज में, हर मामले में bjp को घसीटा जाता है, bjp पर इल्जाम लगाए जाते हैं। आप ये कहना चाहते हैं?
बिल्कुल, मैं एक और बताऊंगा आपने, मैं आज दावा करूँ हूँ, ये सारे किसान भाई सुने भी थोड़ी बार में, मैं दावा करूँ हूँ अब की बार भाजपा राजस्थान में सरकार बनेगी, जो ही अप्रैल का महीना होगा rakeshtikait गुरनाम सिंह चढ़ूनी सारे झुंझुनू दिखा दूंगा, आंदोलन कर दे वसुंधरा है श्यामी याद कौन कर दे भाई, पाँच साल होगी उनकी बेचारा बावन बयालीस सौ रुपये बिका है सरसम,
haryana से बारह सौ रुपये कम प्रति क्विंटल।
बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल, और को भाव देने वाला पूछने वाला नहीं है किसान को। haryana के अंदर आज किसान को दो हजार रुपये, दो हजार रुपये कपास के स्प्रे के दिए जाते हैं, राजस्थान में नहीं दिए जाते, पंजाब में नहीं दिए जाते, कोई पूछने वाला नहीं है। एक बार भी जाके ये नहीं पूछते गहलोत साहब आप इन किसानों को पीएम किसान निधि का पैसा क्यों नहीं दिलवाते, एक बार भी नहीं पूछते, क्योंकि गहलोत सरकार टिकैत बंधुओं को पहले ही फंडिंग कर देती है एक साल की।
चलो वो सारी बातें ठीक है, लेकिन शुरुआत हमने nuhmewat के मामले पे की, वो बीच में रह गया। आपने कहा कि rakeshtikait जो है धर्म जाति के रूप में बांटना चाहते हैं लोगों को, haryana में दंगा करवाना चाहते हैं, लेकिन सरकार ने कहीं ना कहीं सूझबूझ से काम लिया और rakeshtikait को मुंह लटका के जो वापस यूपी जाना पड़ा। ये क्यों कह रहे हो आप, किस आधार पर कह रहे हो?
मैं इस आधार पे कह रहा हूँ कि हरफुल जाट दुलानी वाले जिसने गऊ के हत्थे तुड़वाए थे, जिसने अपनी शहादत गऊ माता की रक्षा की करते करते शहादत दे दी थी, उसका जो सपना था haryana के अंदर कि अपनी माँ की रक्षा आने वाली पीढ़ियाँ भी गौ माता की रक्षा करेंगी, वही मेव गायों को सरेआम काटते हैं, सरेआम ले जाते हैं। उनका आज rakeshtikait मसीहा बना हुआ है, उनका साथ दे रहा है। और जो हमारे हलफुल जाट जु-, जुलानी वाले की जो सोच थी, उस सोच को आज दबाया जा रहा है।
rakeshtikait अक्सर दम भरते हैं और फिलहाल भी जो nuhmewat के मामले के बाद देखा गया है, कहते हैं कि जाट बिरादरी जो है haryana के मुख्यतः वो मेवों के साथ हैं, वो mewat के लोगों के साथ हैं। कहीं ना कहीं जो लोग, ये बातें पहले भी निकल के आए हैं, जो लोग यात्रा निकाल रहे थे वहां पर, जिनकी साजिश बताई जा रही है कि ये यात्रा के माध्यम से, अ, जो mewati, मेवातियों को, मेवों को टारगेट करना चाहते थे, कहीं ना कहीं शिकार बनाना चाहते थे हिंसा का, उन पर जो है इल्जाम लगाया गया सीधा सीधा, उनको असामाजिक तत्व बताया गया और उनके खिलाफ ही अब ये चीजें सब सारी पंचायत देखी गई, kisanmahapanchyat देखी गई अलवर के अंदर, सारी चीजें हुई। लेकिन अब जो है जाट बिरादरी के लोग ही किस प्रकार जो है कह रहे हैं कि वो विपक्ष के इशारे पर नाचते हैं। क्या कह, कहना चाहेंगे इस मुद्दे पर?
देखो
कहते हैं कि rakeshtikait haryana को जलाने की साजिश करके आए थे लेकिन वो नाकाम हो गए।
जी, बिल्कुल सही बात है। rakeshtikait देखो, उसको उसका काम है सीधा तो मैं कहूँ तो उसका काम है bjp का विरोध करना, चाहे वो मुद्दा कोई भी हो। अब तो वो कभी तो मुसलमानों का ठेकेदार बन जाता है, उससे पहले किसानों का ठेकेदार था। अब वो बात ले आया सीधा सीधा, जब ये nuh में जो दंगा हुआ उसके बाद में अब वो जाटों का ठेकेदार बन गया। को, उसको कोई सर्टिफिकेट किसी ने थोड़ी ना दे, दे, दे रखा है। ये जाट, जाट के, जाट का अगर मामला आए तो जाटों का ठेकेदार बन गया। अब ये जाट को अलग जाति से अलग बांट दिया, हिंदू ये जाट, जाट अलग है, हिंदू अलग है। इसका काम सीधा सीधा भड़काना है। मैं कहूँ तो ये, ये मानो प्योर कांग्रेसी ही है। जहाँ bjp सरकार है वहाँ विरोध करना। अगर मान, अगर मान लीजिए इस, इसको सरकार से, से, सरकार से टकराव करना है और किसानों को उनका हक दिलाना है, तो राजस्थान में जाके क्यों नहीं दिलवाता, पंजाब में क्यों नहीं दिलवाता? आज कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो haryana का किसान सबसे ऊपर है। और इस किसान, ये जो वही पड़ोसी वाली बात हो गई, भाई पड़ोसी अपने तो ऊपर है तो अपने तो सुहान को नहीं होना। आज haryana का किसान ऊपर है तो ये haryana में दंगे करवाए जाते हैं। किसान आंदोलन था, उसमें भी किसानों को बैग आके आज तक जो किसान वहाँ बैठे थे उनको ये नहीं पता वो जो तीन नियम लेके आए थे वो क्या नियम थे, असल में उसमें उससे किसानों को क्या फ़ायदा, कितना फ़ायदा होना था, किसी को नहीं बताया गया। बगला के बुला के वहाँ बैठा के दंगे करवाए गए, काफ़ी सरकार का नुकसान हुआ, तो सीधा सरकार का विरोध हुआ। अब ये जो आ गया nuhmewat वाला, इसको चाहिए चिंगारी, जहाँ थोड़ा मिल जाए चिंगारी डाल दो और दंगा भड़-, दंगा भड़काने मतलब है सीधा। मूल रूप से अपने यहाँ होता है जैसे बाजरा है, बाजरा ही कहीं बाजरा उस टाइम पर सात, सात सौ आठ सौ रुपये में कोई लेने वाला नहीं था, कांग्रेस सरकार थी उस टाइम पे। आज पहली बार बाजरा पच्चीस सौ रुपये एम एस पी पे सरकार खरीद रही है।
गेहूँ से भी महँगा बाजरा आज अपने haryana में खरीद रही है। और कौन सा प्रदेश है जहाँ बाजरा इस भाव में नहीं है, कौन से प्रदेश में नहीं है? अच्छा, अगर पिछली सरकार, पिछली साल जब बाजरा नहीं खरीदा गया तो भावांतर जो योजना लेके आई सरकार, उसके तहत किसान के खाते में सीधी जो भावांतर जो राशि थी वो डालने का सर।
चलो सारी बातें ठीक है बलेराम जी, लेकिन आपने कहा haryana के किसान और स्टेटों की तुलना में काफ़ी जो है एडवांस हैं, काफ़ी जो तरक्की कर चुके हैं, काफ़ी समृद्ध हैं, लेकिन और राज्यों के मुकाबले सबसे ज़्यादा जो है धरना प्रदर्शन आंदोलन हर बार, कभी मुआवजे को लेकर, कभी फसलों के जो है मूल्य को लेकर, कभी एमएसपी को लेकर, कभी किसी चीज़ को लेकर, कभी किसी चीज़ को लेकर, तो धरने भी सबसे ज़्यादा haryana में हो रहे हैं। आप कह रहे हो कि सबसे ज़्यादा जो है मौज भी haryana में ही हुई है किसानों की,
जी जी बिल्कुल सही बात है, धरने बिल्कुल चले, सही बात है, लेकिन वो धरने
और कहीं नहीं। चलो हम दूर नहीं जाते, आपके badhra में ही लगा लीजिए, यहाँ धरना चल रहा है पिछले पैंतीस छत्तीस दिन से।
बिल्कुल सही बात है, badhra में धरना चल रहा है, मैं इस धरने का पक्ष भी करता हूँ, क्योंकि धरना देंगे तो सरकार से किसान कुछ ना कुछ लेगा, और मैं भी चाहता हूँ कि किसान धरना दे और कुछ ना कुछ मिले, जो मिल गया उससे भी हटके कुछ मिल जाए तो क्या दिक्कत है। अब जो पीछे मुआवजा मिला है तो मैं मुआवजे की बात करूँ, ज़्यादा badhra में धरना रहता है मुआवजे को लेकर। 2014 से पहले कांग्रेस सरकार थी, कभी किसी किसान को मुआवजा नहीं मिला। क्या हुआ, किसी को दो सौ रुपये पाँच सौ रुपये चेक मिल गया, अलग बात है। चौदह में bjp सरकार बनी, 2015 में सर्दी में जो ओलावृष्टि हुई, उस गेहूँ और जो सरसों की जो नुकसान हुआ उस टाइम पर, तब पहली बार लोगों को मुआवजा मिला। किसी किसान के लाख है, किसी डेढ़ लाख, जिस जो ज़मीन थी उस हिसाब से प्रत्येक किसान को पहली बार मुआवजा तब मिला था। जी जी
मैं मैं रोकना चाहूंगा, लेकिन कहीं आपको ऐसा नहीं लगता कि आप जो बातें बोल रहे हो, क्योंकि लोग भी देख रहे हैं आजकल जो है हर व्यक्ति समझदार है, हर व्यक्ति हर चीज़ को हर भावना को समझता है बहुत अच्छे तरीके से कि सामने वाला क्या कह रहा है, बोल क्या रहा है।
हाँ हाँ बिल्कुल
कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि आपकी भाषा भी bjp से ही मिल रही है?
जी देखो, बिल्कुल bjp से मिल रही है, लेकिन मैं जो वही बातें कर रहा हूँ ना, जो bjp से किसान को जो फ़ायदा हुआ, आज आप गांव में निकल जाइए, वो अगर bjp का वोटर नहीं है तो भी वो कहीं ना कहीं उससे उसको उससे अगर बात करेंगे बैठ के, वो ये कहेगा भाई जो फ़ायदा किसान को bjp सरकार में हुआ वो पहले कभी नहीं हुआ।
तो ये जो धरनों पर जो किसान बैठे रहते हैं, ये कहते हैं कि bjp ने हमें बर्बाद कर दिया, इससे पहले हम अच्छे थे, तो वो बातें आपके कहीं ना कहीं तालमेल बैठ नहीं रहा उन बातों का।
चाहे वो बिल्कुल तालमेल तालमेल बैठ जाएगा, मैं बताऊंगा आपको। आज किसान है उसकी आय दुगनी हो गई, पहले आप इस पे लेके चलो, मैं पूरा बताऊंगा आपको। बाजरा पच्चीस रुपये बिक रहा है, प्रत्येक किसान को पता है। भावांतर योजना से पीछे किसान के सीधे खाते में राशि आई थी, और अब जो पहले जो बिचौलिए थे उनको हटा के अब bjp सरकार में पहली बार हुआ किसान के खाते में सीधी सरकार से का जो पैसा है उसकी फसल का सीधा खाते में आता है, किसी बिचौलिए के पीछे नहीं घूमना फिरता।
ठीक है, आपको नहीं लगता कि आप 2013-14 की तुलना अब 2023 से कर रहे हो, तो इस दरमियान आपको नहीं लगता महंगाई भी बढ़ी होगी?
जी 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 हाँ जी, वो भी मैं करूँगा। अगर आप उस टाइम पर जो किसान की बात करेंगे, किसान का जो डीएपी का जो कट्टा था उसमें फसल का जो रेट अगर तुलना करेंगे तो डबल हुआ है, और जो खाद और जो डीएपी का अगर जिक्र करेंगे तो महंगाई हुई है, मैं मानता हूँ इसको, लेकिन इतना नहीं हुई। यूरिया का जो कट्टा था उसमें मात्र को पचास रुपये या साठ रुपये का की महंगाई हुई है। डीएपी का, डीएपी जो हमारी है उसमें आठ साल में दो सौ रुपये की बढ़ोतरी हुई है। तो फसल के की बजाय वो जो फसल में जो फ़ायदा वो ज़्यादा हुआ अपना। मैं बात करूँगा टिकैत की बात करूँगा, <clears throat> पीछे हुआ जाट आंदोलन, तब भी यूपी से यशपाल मलिक आया, पूरे haryana को गुमराह करके फुक, बाजारों को इनको फुकवा के काफ़ी बच्चे भी मरे, वो कर सब कुछ करवा करवा के जाता रहा।
सजा, सजा हुई बहुत सारों की।
चंदा था, चंदा वगैरह लेके सब निकल गया। उसके बाद टिकैत आ गया। haryana ही, मैं तो ये मानता हूँ इस मामले में अगर ठीक है आंदोलन करते हैं, हम haryana के लोग हैं, आंदोलन करते हैं, हमारी मांगों को लेकर करते हैं, मांगों के लिए करते हैं, लेकिन यूपी से ही क्यों आते हैं? अब ये टिकैत आ गया।
मतलब कि यूपी वालों को जिनको राजनीति करनी है, जिनको है अपनी जो है पहचान बनानी है पूरे भारत में नहीं पूरे विश्व में, यानी कि उनको एक haryana दिखाई देता है, बालाजी का खड़ा सीधा सा खाली मैदान।
जी जी, सीधा वो haryana में आते हैं, बिल्कुल। अब haryana में खाली मैदान rakeshtikait को मिला हुआ। rakeshtikait ने जो nuh जो मामला हुआ वो कहीं ना कहीं मुसलमान और हिंदू का था। चलो हिंदू है अपने धर्म, तो देखो धर्म के प्रति मुसलमान अपना काम कर, अपने धर्म निभा रहे जी।
बिल्कुल, मैं, मैं एक बार बलराम जी रोकना चाहूंगा। जहां तक धर्म की बात जाती है, भारत एक संवैधानिक देश है और यहाँ हर व्यक्ति को, हर बच्चे को, हर महिला, पुरुष, बुजुर्ग को, सभी को अधिकार है कि अपने धर्म के अनुसार धार्मिक अनुष्ठान कर सकते हैं, अपने धर्म के अनुसार कोई भी कार्यक्रम आयोजित कर सकते हैं। यहाँ पर किसी को भी कोई प्रतिबंधित नहीं है। ईसाई अपने अनुसार जो है अपनी यात्रा निकाल सकते हैं, muslim जो हैं वो अपने हिसाब से अपना रोजा रखते हैं, अपनी यात्राएं निकालते हैं, ईद मनाते हैं, कोई दौर नहीं रोकता है उन चीज़ों में। लेकिन अगर हिंदू अपने धर्म के अनुसार यात्राएं निकालते हैं तो उनको टारगेट किया क्यों जाता है? ये भी एक बड़ा सवाल है। हम शुरुआत से ये सवाल करते रहे हैं।
मैं ये कह रहा था जी, जो जैसे rakeshtikait है, अब इसको मुद्दा मिल गया, जो, जो जहाँ धार्मिक जो अपनी यात्रा निकाल रहे थे, आपने बताया सभी धर्मों को, धर्म के लोगों को अपना अपना अधिकार है और सभी निकालते भी हैं। चलो ये nuh में जो हुआ ये बहुत गलत हुआ। अब इस उसको सरकार किसी प्रकार से वहाँ शांति का माहौल बनाने के ऊपर लगी हुई है और शांति का माहौल है भी अब वहाँ पे। लेकिन rakeshtikait जो वहाँ, वहाँ पे अपने पुलिस के जवान वहाँ शहीद हुए, उनके घर गए कभी, उसके माँ बाप से मिले कभी, उनको कभी कोई आर्थिक सहायता सरकार से दिलवाई, भाईचारे से दिलवाई, कभी किया उसने?
जी जी, अपनी यूनियन की तरफ से दिलवाई
यहाँ यूनियन की तरफ से कहीं से दिलवाई, ऐसा किया उसने?
जी
नहीं किया। सीधा अब उसको मौका मिल गया, एक तीर हो गया, एक तीर से दो निशाने। एक तो सरकार का विरोध करना है, यहाँ दंगे भड़केंगे सरकार की बदनामी होगी।
ठीक है,
दूसरा निशाना हो गया उसका jaatcommunity को बदनाम करना। मैं तो ये चाहता हूँ इस तरह के भड़काऊ जो बयान देते हैं इनके ऊपर भी सरकार ने कोई ना कोई कार्रवाई करनी चाहिए। और rakeshtikait सिर्फ यही चिंगारी भड़काना चाहता है सरकार की के प्रति भी, और जाटों को कहीं ना कहीं एक अलग से निकाल दिया जाए।
ठीक।
जी।
तो बलराम जी बने रहिए। विकास जी आपसे बातचीत कर लेते हैं अब। जिस प्रकार बलराम जी ने कहा कि rakeshtikait एक कम्युनिटी विशेष को बदनाम करना चाहता है, सभी जो है अन्य कम्युनिटी हैं उनसे जो है अलग काट के रखना चाहता है, उनके मन में उसके प्रति नफरत पैदा करना चाहता है। कहीं ना कहीं एक तीर से दो निशानों की बात जो इन्होंने कही, कितना जायज मानते हैं आप इस चीज?
मैं इस बात को सौ परसेंट सही मानता हूँ। मैं आपको एक और बताऊंगा इनकी बात। इन्होंने पहले तो जाट आरक्षण में ये लोग आए, यूपी से यशपाल मलिक आए, उन्होंने हमारी, मैं जाट कम्युनिटी की बताऊं, ऐसा को haryana के अंदर कोई घर नहीं था जिसने जाट आरक्षण के अंदर चंदा ना दिया हो।
जी।
किसी ने ठाडा दे दिया, किसी ने माड़ा दे दिया, सब ने अपना चंदा दिया। वो चंदा लेके यहाँ से यशपाल मलिक अपना दोनों बालक कामयाब कर लिया, रफू चक्कर हो गए। हमारे बाईस बालक मर गए, हमारा जो सुप्रीम कोर्ट में केस चला था वो बंद हो गया। कम्युनिटी हमारा पैंतीस एक का छत
और उस समय के जो मुकदमे वो आज भी भुगत रहे हैं वो लड़के।
कम्युनिटी आज मुकदमा भुगता है। रही बात दूसरी इसकी बताऊं, इसने किसान आंदोलन पर बढ़िया जम के फंडिंग करी है, haryana के अंदर जम के फंडिंग करी है। सारा पैसा सारी कम्युनिटियां, मैंने एक लिए जाट ने दिया, सारी कम्युनिटियां ने इसको पैसा दिया। यो पैसा उड़ तो लूट के ले गया, लूट के यो यूपी चला गया। क्या मिला भाई इस आरक्षण से, किसान आंदोलन से haryana के किसानों को क्या मिला?
क्या माने,
एक चीज मिली, मुकदमा। दूसरा नुकसान पैसे का,
क्या मान के चलें, ये सिर्फ एक कोरी राजनीति, झूठी राजनीति और कहीं ना कहीं किसान की आड़ में अपने घर भरने का जो पूरा प्लान।
घर बन का। ये मैं बताऊं आपने, ये दो काम हो लिए इसका। ये बुरा इसने चंदा कौन मिला, ये भी इसने क्या करी है, जिस तरह आप नया खेत तोड़ांगे ना तो उसमें पैदावार बढ़िया होगी। ये भी इसने नई पैदावार करने खातर हिंदू मुसलमान का mewat में भाईचारा करा है। वो इसने नू बेरा है, इस पर दो शब्द इसने बोले हैं, तेरे mewat में मुस्लिम इसने ठाडा चंदा देंगे, जिद बोले है वो। अरे इसका क्या का भाईचारा भाई, देश के अंदर के नाम से कन्हैया कुमार की घेटी काट दी मुसलमानन, गया भाई राजस्थान में क्यों कर काट दी, गरीब आदमी तो टेलर तो घेटी काट दी एक दिन भी। बलात्कार की सुन लो आप, priyankagandhi के साथ आदर्श गया हो, deependerhooda इसका साथ था, न्याय दिलवान गया था। भीलवाड़ा में चौदह साल की लड़की के साथ सामूहिक बलात्कार कराया, कराया नहीं। इसके बाद उस पर तेजाब डाला गया, वह मरी को नहीं, और वो किसान की बेटी थी, मैं आपको बताऊं, खेतों में से उसको अपहरण किया गया, किसान नेता वहां पे गए नहीं। उसके बाद उसको जिंदा भट्टी में जला दिया। priyankagandhi, rakeshtikait, deependerhooda फॉर्चूनर में घूमा था, deependerhooda जो फॉर्चूनर में घूमा था, एक आदमी भी, एक नेता भी, गुरनाम सिंह चढ़ूनी है, एक आदमी भी उस किसान की बेटी की सुध लेने नहीं गया। गहलोत सरकार से ये पूछने की हिम्मत नहीं है कि ये बलात्कार कैसे होगा, जिंदा कैसे जला दिया, एक आदमी की भी हिम्मत नहीं है।
तो विकास जी हमारे साथ खास बातचीत में कहीं ना कहीं ये कुछ मुद्दे, कुछ पॉइंट इन्होंने इतने जबरदस्त उठाए हैं, हम भी इस चीज से सहमत हैं, क्योंकि यूपी के अंदर है bjp की सरकार, योगी सरकार, वहां पर एक लड़की के साथ बलात्कार होता है, पूरी कांग्रेस वहां झुक जाती है, पूरी कांग्रेस का हाईकमान वहां झुक जाता है। कहते हैं कि हम बच्ची को न्याय दिलवाएंगे, न्याय नहीं मिल रहा है। लेकिन वहीं राजस्थान की बात करते हैं, अभी लेटेस्ट मामला आया था, लड़की के साथ, चौदह साल की बच्ची के साथ बलात्कार हो जाता है, उसको तेजाब डाल के जलाया जाता है, उसके बाद जिंदा भट्टी में फेंक दिया जाता है। वहां ना तो कोई कांग्रेस का व्यक्ति पहुंचा, पहुंच कैसे जाए क्योंकि उनकी खुद की कांग्रेस की सरकार है साहब वहां पे। ना कोई किसान नेता पहुंचा। कहते हैं किसान की बेटी थी, किसान की बेटी को न्याय दिलवाने के लिए कोई किसान नेता नहीं पहुंचा। उस समय वो rakeshtikait कहां चले गए? बड़ा सवाल इन्होंने अपनी बात के माध्यम से उठाया है। कहीं ना कहीं सभी जो है नेता इस बात का जवाब देने के लिए तैयार रहे, क्योंकि लोग आने वाले समय में बड़े समझदार हो गए हैं और उनसे जवाब भी मांगेंगे हर चीज का कि आप आ जाते हैं हर आंदोलन में, यूपी से चल के haryana पहुंच जाते हैं, हर आंदोलन में अपनी बड़ी भूमिका निभाते हैं, बड़े किसान नेता के रूप में आप अपनी उपस्थिति दर्ज करवाते हैं, लेकिन इन सवालों का जवाब तो दीजिए। कहीं ना कहीं ये बड़ी मुसीबत इन नेताओं के गले की बनने वाली है, क्योंकि जिस बिरादरी के दम पर जो किसान नेता दम भरते थे कि हाँ हम कोई भी जो मैदान फतेह कर लेंगे, कोई भी आंदोलन जीत लेंगे, आज वही बिरादरी धीरे धीरे उनके खिलाफ खड़ी होती दिखाई दे रही है, जिस प्रकार विकास और बलेराम जी अपनी बातचीत खुलकर रख रहे हैं इनके खिलाफ।
2013-14 में यो हुड्डा जिसने आज सरकार में वापस बनाने लग रहा है, जिसका यो प्रचार कर दांड है, 2013 में नौ सौ रुपया बाजरा में बुझनिया कौन था किसी भी सरकारी मंडी के अंदर। एक दाना bhupindersinghhooda ने बाजरे का दाना खरीद किसान का खरीदा हो तो मैं इसका टांग तले लगड़ जा। manoharlalkhattar ने 8 साल में हर एक किसान का भावांतर हो चाहे डायरेक्ट मंडी में खरीद करनी हो, एक को किसान का बाजरे का दाना है ना मनोहर लाल सरकार ने खरीदा। दूसरी आ जाओ सरसों की बात, हुड्डा सरकार में सरसों की खरीद कुछ बिक्री कुछ ही केंद्रों पे होती थी, वो भी जहां जहां हुड्डा के चहीते किसान रहते थे वहां होती थी। कितने रेट पे? 2700 रुपये। आज उससे दो गुना भाव 5450 रुपये में एक एक किसान का एक एक दाना मनोहर लाल सरकार खरीद रही है। आ जाओ आप गेहूं पे, आज किसान मंडी में जाता है, ट्राली डाल के आता है सीधी, कोई ढेरी नहीं लगती, कोई झार नहीं लगती, किसान का घर पहुंचता है एक हफ्ते के अंदर उसका डायरेक्ट उसके खाते में। देख जुल्म की बात, यो भाईचारा निभाओ rakeshtikait, फसल मारी खरीदा सरकार नुका आड़ती कौन भाई तीसरा तेली और नुका मारा भाईचारा ही नहीं आड़त देनी पड़ेगी। क्यों देनी पड़ेगी भाई? चीज मारी खरीदा सरकार, अब पैसा मिला तो हमने मिला, आड़ती के मतलब भाई। मैं नू पूछूं haryana बना है किसान है, अरे मार कने एक किसान नेता भी कोनी, अगर हमने यूपी तो लाना पड़ा हो, एक भी किसान को नहीं कि haryana के अंदर ऐसा एक भी माई का लाल पैदा को नहीं होया कि जो हमारा नेतृत्व कर दे।
हमने यूपी का पारवा हमारा नेतृत्व करेगा, यूपी तो हमने साथ ज्यादा दे रखी, किसान हम यूपी तो बड़े
विकास जी, सारी बातें बड़ी खुल के बड़े जो है जोश के साथ रख रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपको भी जो है अपनी बिरादरी के लोगों का गुस्सा झेलना पड़ सकता है। आप ये सोच लेना पहले बोलने से पहले।
नहीं, बर, हमारी बरादरी बोली डाली बोली है, और ये यूपी तान की हमारी बरादरी को जैसी रील बैठाते हैं वो रील बैठा के और बुढ़ा चपड़ा के गलत काम करवाए हैं।
तो वही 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 जो भोले लोग आप बता रहे हो, भोले किसान हैं, वो जो उनको अपना नेता मानते हैं, अपना चहेता मानते हैं, आप उनके खिलाफ बोल रहे हो तो वो आपको कहाँ बख्शने वाले हैं?
हमारी कोई चाहिए को नहीं, पूरा फंडिंग करना है, किसाना बुलाओ है। मैं नु कहता हूँ जाट से ज्यादा दयालु कोई कौम इस पूरे संसार में नहीं है। जाट जितना दयालु है इसी कोई को है कोई कौम।
आपको आपको जाट जाट ही नहीं मानेंगे लोग, आपको कहेंगे कि ये तो ये जो bjp वाले उनकी भाषा बोल रहे हैं, ये जो rss वाले उनकी भाषा बोल रहे हो आप, आप तो हिंदुओं की बात करते हो, आप हिंदुत्व की बात करते हो, आप सनातनी बात कर रहे हो, आप जाट हो ही नहीं।
देखिए मैं जाट हूँ और अगर मैं जाट का सर्टिफिकेट अगर rakeshtikait से लेना पड़े तो मैंने जाट, मैं तुमने चाहूँगा मैं जाट ही नहीं हूँ, फिर वो सर्टिफिकेट बांटेगा क्या haryana में।
जन, जनता जनार्दन देख रही है, वो कमेंट के माध्यम से भी अपनी राय रख देंगे, आपके बारे में क्या सोचते हैं, आपकी बातों से कितने सहमत है, हर चीज़ के बारे में कमेंट में अपने राय जरूर दे दीजिए। लेकिन एक सवाल मैं भी करना चाहूँगा, अक्सर जब भी कोई आंदोलन होता है, चाहे ये nuhmewat की बात हो, खापें आपने देखी होगी, हर खाप bjp के खिलाफ दिखाई देती है, हर चीज में कहीं ना कहीं bjp का ही नाम आता है। nuhmewat हिंसा में bjp की साजिश, bjp का षड्यंत्र, bjp का हाथ। उससे पहले किसान आंदोलन हुआ, उसमें bjp का हाथ। कहीं कोई बलात्कार हो जाता है उसमें bjp का हाथ, कहीं कोई क्राइम हो जाता है उसमें bjp का हाथ, कहीं कोई दुर्घटना हो जाती है उसमें bjp का हाथ। तो आप उसी bjp को सही बता रहे हो, अब मान्य किसकी?
देखिए bjp की बात से इस प्रदेश के अंदर बड़ा बड़ा आंदोलन भजनलाल के समय हुए, बंसीलाल के समय हुए, manoharlalkhattar के समय हुए, ओम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के समय हुए, बड़े बड़े आंदोलन हुए। क्रांतिकारी ये क्षेत्र है, यहाँ पे आंदोलन करने से लोग डरते नहीं। मेरा एक कहना है कि हम आंदोलन पीछे करते थे तो हम यूपी से नेता नहीं बुलाते थे। हमारे अंदर वो क्षमता है कि हम सरकार हिला भी सकते हैं और सरकार बना भी सकते हैं। ये बात पीछे सवाल पूछो थे आकि भाजपा ते सारे लोग हर चीज़ में भाजपा नाम लिए हैं। मैं बताऊंगा क्यों लिए हैं भाई। पहली bhupindersinghhooda नौकरी भर्ती दिया करता, ओम प्रकाश चौटाला भर्ती कराया करता, नेता का कहना है तो पर्ची तो भर्ती होया करती। आज वह खट्टर ने उन नेता का गाबा कटवाई कटवा के यार खुट्टे टंगवा दिया, पढ़े लिखो बालक लग है, दस लाख रुपया वाली जो होया करती ना नीचे मंथली वह बंद होगी। बदली को बुझे को नहीं धोला कुर्ता पजामा वाला ने, ये धोला कुर्ता पजामा वाला आपकी उगाई हाथ रोलो गाल जाए। manoharlalkhattar ने नौकरी ईमानदारी थी बदली ऑनलाइन। मैं मेरा काम का बताऊं, मेरा ताऊ लागा खुद दो बार आए बुढ़ापा बिल से बनाने घर ने दो बार, दो बार आधार कार्ड दे दे तो उतरी बुढ़ापा पेंशन बना दिया, नहीं तो बुढ़ापा पेंशन बनाना खातर हमारे गांव का नेता हाजरी मारनी पड़ा कर दी। एक किसान ने, एक किसान ने नेता का हाजरी मारनी पड़ा कर दी, जिद वो नु कहंदो bhupindersinghhooda बढ़िया आदमी है। तीन महीना गैल चक्कर कटवा के उसका दारू पिया करता, उसका दाम बर्फी खाया करता, उसकी एक महीना ही पेंशन भी खाया करता। ये नेता तो दिक्कत ये बीस बालक लग गया, दस लाख के हिसाब से ले आए, कितना रुपया तारा खो दिया खट्टर ने। वह ये वो लोग रोड़ो गाल जाए प्रदेश के अंदर, जिनके आदत थी पर्ची खर्ची का अनुसार नौकरी लिया करता, पर्ची खर्ची के अनुसार प्रदेश में उगाई कराया करता। उनका चंडीगढ़ कच्छा सुखिया करता, manoharlalkhattar ने उनका सारा तरवाई घर ने भिजवा दिया, जरूरतें कौन चंडीगढ़ जाने की, इनका ये कच्छा सुखिया करता, इनका सारा का तरवाई घर ने भिजवा दिया। एक आदमी चंडीगढ़ कौन आज, जरूरत क्या चंडीगढ़ जाने की।
तो विकास जी, आखिर में चलते चलते क्या संदेश देना चाहते, क्या और क्या कहना चाहते हैं?
मैं ये कहना चाहता हूँ, rakeshtikait ने ये कहना था, दोनों समुदाय को यही कहना था, अगर वो अच्छे नेता मैं जब मानता भाई यात्रा निकलेगी, हर वर्ष यात्रा निकलती है और यात्रा की सुरक्षा, हम तो बहादुर लोग हैं, हमको वहाँ पे जाके यात्रा जो हिंदू लोग जो यात्रा निकाल रहे थे उनकी यात्रा का सुरक्षा का जो जुम्मा था वो लेना था, नहीं कि रोकने का। ये मैं आखिरी में कहना चाहूँगा कि rakeshtikait ने यही कहना था कि आप यात्रा निकालो, हमारी कम्युनिटी, हम जाट भाई आपकी सुरक्षा करेंगे, यही कहना था।
विकास जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद, आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये विकास जी हमारे साथ बने हुए थे, साथ में बलेराम जी भी मौजूद थे। बातचीत की सभी मुद्दों पर, सभी विषयों पर खुलकर अपने विचार रखे हैं। कहीं ना कहीं इन्होंने चलते चलते आखिर में जो बात कही है वो भी बड़ी खास बात कही इन्होंने कि kisanmahapanchyat हुई nuhmewat की हिंसा को लेकर भाईचारा जोड़ने के लिए अलवर में, उसमें rakeshtikait को ये कहने की बजाय कि अगर यहाँ पर यात्रा निकाली जाती तो उसके बराबर में हम भी 4 लाख ट्रैक्टर और बड़ी संख्या में, लाखों की संख्या में किसानों के साथ यात्रा निकालेंगे, यात्रा नहीं होने देंगे। इसके बजाय ये कहना चाहिए था कि हम भाईचारा जोड़ने के पूरे प्रयास करेंगे, हिंदुओं को यात्रा, हिंदुओं की यात्रा जो है, जो ब्रजमंडल की यात्रा है वो निकलवाएंगे और उसकी सुरक्षा की जिम्मेवारी हमारी होगी। हम भाईचारा बनाने के लिए आए हैं, हम उसकी सुरक्षा की जिम्मेवारी लेते हैं। सभी किसान, सभी मेव जो उस पंचायत में थे उनको जिम्मेदारी देनी थी कि आप उस यात्रा की रक्षा करेंगे। ये इन्होंने चलते चलते आखिर में एक और बड़ी बात उठाई है। इनकी बातों से आप कितना सहमत, अपनी राय कमेंट में रख दीजिए। इन्हीं सब बातों के साथ मैं प्रिंस लांबा, मेरे सहयोगी विनय सिंधु के साथ, Haryana news24। नमस्कार, जय हिंद।